Hello everyone, welcome to my channel MS Academy. मैं हूं manojsharma और आज की क्लास में हम करने जा रहे हैं Final क्लास 11th का Final account chapter. Last class के अंदर हमने इसका एक क्वेश्चन कर लिया था फुल फ्लैश, आज उसी में आगे कंटिन्यू करते हैं। Final account में एक टॉपिक आ रहा है अब, उसके, उसको बोलते हैं COGS, C O G S. COGS की फुल फॉर्म है cost of goods sold. अब इसकी कॉन्सेप्ट क्या है, पहले वो कॉन्सेप्ट को समझते हैं, उसके बाद इसका क्वेश्चन देखते हैं। Cost of goods sold means जो बिजनेसमैन ड्यूरिंग द ईयर एक accounting पीरियड में गुड्स को सोल्ड आउट करता है उसको उसकी कॉस्ट कितनी पड़ी थी। नॉर्मली जाहिर बात है यदि वो प्रॉफिट पर सेल आउट हुआ होगा तो उसकी कॉस्ट उसको कम आई होगी, उसी को बोलते हैं हम COGS. देखो फॉर्मूले को ही यदि हम ब्रेक इसी को देखें, COGS को जरा पूरा करें, cost of goods sold यानी कि जो गुड सोल्ड किया उसकी कॉस्ट कितनी है वो निकालनी है। वो निकालने के हमारे पास जो है दो मेथड हैं, दो फार्मूले हैं, उन दो फार्मूले से हम निकाल लेंगे। पहला फार्मूला जरा देखते हैं, ये रहा COGS कैसे निकलता है। Opening stock बिजनेसमैन के पास शुरू में ही रहा होगा, उसने कुछ परचेजेज कर लिया होगा, net purchases means purchase minus purchase return plus direct expense, और जो स्टॉक उसने सेल आउट नहीं करा उसको माइनस कर देंगे, तो ये जो आ जाएगी कॉस्ट आपकी, इसको ऐड कर दें तो COGS आ जाएगी। एक फार्मूला तो ये था। एक फार्मूला होता है, कई बार आपको क्वेश्चन में ओपनिंग और Closing stock नहीं दिया हो तो फिर हम इस वाले फार्मूले से निकाल लाएंगे। COGS is equal to sales is equal to COGS plus profit. COGS को ही क्या बोलते हैं आपको याद हो, मैंने बताया, COGS को ही हम कॉस्ट भी बोलते हैं। तो मेरे ख्याल से ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गई कि जो COGS है वो क्या है, जो बिजनेसमैन एक accounting पीरियड में गुड्स को सोल्ड करता है उस गुड्स को सोल्ड करने के ऊपर उसको कितनी कॉस्ट आई थी वो फाइंड आउट करनी है। वो फाइंड आउट करने के दो फार्मूले आपको बताए, वो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग होता है कि क्वेश्चन में पहले वाला फार्मूला अप्लाई होगा या सेकंड वाला। यदि लेट करो उसमें ओपनिंग Closing stock दे रखे हैं, परचेज दे रखी है, तो पहले वाले से निकल जाएगा। कई बार क्वेश्चन में डायरेक्ट क्या होता है, सेल्स दे रखी है और आपको जीपी बता देगा परसेंटेज में, तो फिर हम सेकंड वाले से निकाल लेंगे। तो पहले एक क्वेश्चन इसका करते हैं, फिर उसके बाद इसका करेंगे। तो फर्स्ट आप ऊपर वाले का करते हैं। मैंने देखो रेड पेन से क्वेश्चन लिख दिया आपके सामने जरा, उसमें आपको opening stock बता रखा है, Closing stock भी दे रखा है, ये क्लोजिंग है, Closing stock दे रखा है, परचेजेज दे रखी है, परचेज रिटर्न भी है, फ्रेट है, सैलरी है। अब जरा यहाँ चलते हैं कि जो एक तो ये परचेजेज है, परचेजेज मीन्स टोटल परचेजेज यानी कि cash purchase plus credit purchase, total purchase. यदि उसमें से कोई आपने वापसी कर दी तो जाहिर बात है उसको वापसी करो क्योंकि वो बिका ही नहीं होगा हमारा, तो परचेज रिटर्न माइनस होगी क्योंकि हमें क्या निकालना था, नेट परचेजेज।
अब जोड़ दें हमने डायरेक्ट एक्सपेंस। डायरेक्ट एक्सपेंस कौन से हैं? यदि आपने मेरा लेक्चर वन नहीं वॉच किया तो आप लेक्चर वन को वॉच करें, हमने उसके अंदर डायरेक्ट एक्सपेंस की पूरी लिस्ट दे दी। जो डायरेक्ट एक्सपेंस हैं उसके अंदर दे रखे हैं, उनके अलावा सारे हमारे क्या है, इनडायरेक्ट। अब इस क्वेश्चन में देखते हैं डायरेक्ट कौन से हैं। देखो फ्रेट दे रखा है तो उस लेक्चर में बता रखा था खाली फ्रेट हो या फ्रेट इनवर्ड डायरेक्ट है। सैलरी हमारा डायरेक्ट नहीं है, ऑफिस में यूज होगा, ये इनडायरेक्ट है तो लेंगे नहीं। क्वेश्चन में कंफ्यूज करने के लिए क्या है, डायरेक्ट एक्सपेंस भी दे देगा और इनडायरेक्ट भी, तो स्टूडेंट को खुद ही फाइंड आउट करना है कि डायरेक्ट कौन से हैं। कैरेज दे दे या कैरेज इनवर्ड, इसमें तो क्लियर ही बता दिया, किसी के भी साथ एक्सपेंस के साथ इनवर्ड होगा तो वो हमेशा डायरेक्ट माना जाएगा। परचेज रिटर्न है, परचेज रिटर्न का देखो इस क्वेश्चन में हमने थोड़े पॉइंट इसलिए भी और लिए हैं। इसका दूसरा नाम क्या होता है, कई बार क्वेश्चन में आपको परचेजेज नहीं देगा, क्या बता देगा, रिटर्न आउटवर्ड। तो रिटर्न आउट परचेज जब हमने करी थी तो गुड्स इन हुई थी, लेकिन जब परचेज को वापस रिटर्न करते हैं गुड्स को डिफेक्टिव होने की वजह से, तो गुड्स क्या हो रही है हमारी बिजनेस में से आउट हो रही है। तो आप ऐसे भी याद रख लोगे आउटवर्ड कब होगा, जब परचेजेज को रिटर्न किया जाएगा। तो आप जरा इसका फार्मूला देखते हैं, ये वाला अप्लाई होगा या ये, आपको दिख गया कि इसमें ओपनिंग क्लोजिंग है तो फर्स्ट वाला फार्मूला है, तो उससे COGS निकालते हैं। देखो जरा सबसे पहले opening stock लिखते हैं, कितना गिवन है, वन लाख प्लस उसके बाद परचेजेज। मैं परचेजेज और परचेज रिटर्न को एक साथ ले लेता हूँ, इसमें से यहाँ से माइनस होगी, फिर डायरेक्ट एक्सपेंस जोड़ो, कितने डायरेक्ट एक्सपेंस हैं ये देखने होंगे। फ्रेट है, कैरेज इनवर्ड है, सैलरी आएगा नहीं क्वेश्चन में क्योंकि वो इनडायरेक्ट एक्सपेंस है, तो दो ही एक्सपेंस आएंगे, एक थर्टीन थाउजेंड और एक सेवनटीन थाउजेंड, ये हमारे डायरेक्ट हैं। और Closing stock माइनस करो, कितना गिवन है Closing stock, थर्टी थाउजेंड ये रहा। अब निकाल लो, ये तो वन लाख हो गया, plus three lakh plus thirty thousand direct expense, और ये Closing stock भी बाई चांस थर्टी था, तो आपका क्वेश्चन आ गया जी, जो उसने गुड सोल्ड करी उसकी उसको कॉस्ट कितनी पड़ी थी, फोर लाख रुपी। तो मेरे ख्याल से क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। दोबारा से आप देख सकते हो इसको, फार्मूला आपको ऊपर लिख दिया था ये रहा, इसमें से ये क्वेश्चन था, आपको उस फार्मूले में अप्लाई करना है। नेट परचेजेज आपको बता दी कौन सी थी, परचेजेज में से परचेज रिटर्न होगी तो माइनस हो जाएगी, that is called net purchases. और पर, नेट परचेजेज मीन्स होता है कि total purchases, cash purchases plus credit purchases, और कोई परचेज रिटर्न है तो subtract, that is called net purchases, वो हमने यहाँ ले ली। उसके बाद आपको डायरेक्ट एक्सपेंस थे, तो जो एक्सपेंसेस दिए होंगे आपको खुद फाइंड आउट करने हैं, वो पिछले दो लेक्चर में भी हम डिस्कस कर चुके हैं, आप उनको अच्छी तरह से वॉच आउट करेंगे तब आपको क्लियर हो जाएगा कि कौन से डायरेक्ट हैं। इसमें फ्रेट और कैरेज इनवर्ड डायरेक्ट था, हमने ले लिए। सैलरी हमारा इनडायरेक्ट एक्सपेंस नहीं है क्योंकि फैक्ट्री से बाहर होकर ये एक्सपेंस लगता है, ऑफिस में अप्लाई होगा, तो जितने भी ऑफिस एंड सेलिंग एक्सपेंस है सारे इनडायरेक्ट, तो इसको लिया नहीं हमने, माइनस कर दो Closing stock, तो ये आ गया। तो मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गया होगा। आप इसका स्क्रीनशॉट लें, फिर एक एग्जाम्पल हम अब इसका करते हैं।
चलो जी, अब आपके सामने क्वेश्चन आ गए जो इसके बेस पे हैं। तो हमने एक ही साथ क्या है, तीन क्वेश्चन लिए हैं जिससे आपको क्लियर हो जाए, क्योंकि तीनों को सिखाने का एक लॉजिक अभी आपको बताता हूँ क्या है। देखो तीनों में क्या है, COGS फाइंड आउट करना है, उसमें भी COGS करना है और थर्ड में भी COGS करना है। सेल्स गिवन है सभी के अंदर देखो, लेकिन जीपी के बारे में बता रखा है एक क्वेश्चन में तो बता रखा है ट्वेंटी परसेंट ऑन सेल, ऐसे आएगा आपको। दूसरे में बता रखा है ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑन कॉस्ट, या कभी कभी लिखा आएगा अबव कॉस्ट, और तीसरे में कुछ भी नहीं बता रखा। तीनों एक ही साथ लेने से क्या है कि आपको ये चीज़ क्लियर हो जाएगी कि ये किसके ऊपर है, क्योंकि आपको ये फोकस जरूर याद रखना है कि किसके ऊपर आएगा, नहीं तो मिस्टेक होने के चांसेज हो जाएंगे आपके। एक के अंदर कुछ भी नहीं लिखा हुआ, एक में सेल्स लिखा है और एक में COGS लिखा है, तो जरा एक एक करके करते हैं। जाहिर बात है इसमें ये वाला फार्मूला अप्लाई नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? Because I told you if in the question opening stock, purchases and closing stock is given, then we will take first formula, otherwise we will take second. Otherwise हम क्या करेंगे, सेकंड को ले लेंगे। तो जरा इसके अंदर COGS फाइंड आउट करें। सेल्स कितनी दे रखी है आपको, टेन लाख। सीधा आप ये छोटा सा फार्मूला लगाओ, कभी भी मिस्टेक नहीं होगी। सेल्स किसके इक्वल है हमारी, COGS प्लस जीपी। शॉर्ट में लिख देता हूँ जीपी, अब आपको समझ आ जाएगा जीपी का। तो जरा देखते हैं एक बार। सेल्स आपको टेन लाख दे रखी है, COGS आपको देनी रखी तो COGS ऐसे ही रहेगी, और जीपी बता दिया उसने ट्वेंटी परसेंट ऑन सेल, तो यदि आप ट्वेंटी परसेंट ऑफ टेन लाख करेंगे तो कितना आ जाएगा, वो टू लाख आ गया। COGS निकल गई जी आपकी, ये टेन लाख, COGS कितना हो गया हमारा, ये टू लाख आया, तो COGS की वैल्यू आ गई हमारी एट लाख। ये पॉइंट समझ आया? यानी कि बिजनेसमैन ने जो गुड्स सोल्ड करी थी टेन लाख की, लिखा हुआ था क्वेश्चन में, उसकी कॉस्ट उसको कितनी आई थी, एट लाख रुपी। कभी कभी क्वेश्चन में जीपी भी पूछ लेता है, तो दोनों का डिफरेंस क्या होगा, जीपी क्योंकि क्वेश्चन में आपको इन दोनों में से कोई एक चीज़ नहीं दे रखी होगी नॉर्मली, लेकिन जब ये निकल गई तो ये अपने आप निकल जाएगा। वैसे भी समझ आ रहा है हमें क्वेश्चन में टेन लाख की सेल्स करी है बिजनेसमैन ने, उसकी कॉस्ट कितनी आई थी जो उसने माल बेचा था, एट लाख, तो टू लाख का प्रॉफिट, वरना इक्वेशन में ही दिख रहा है आपको टू लाख। आप जरा ये करते हैं, ये कैसे होगा, फार्मूला आपको यही लगाना है इसमें भी। ये लो जी, sales is equal to COGS plus GP. Sales कितनी दे रखी है अब इस क्वेश्चन में, एट लाख लिख दो। मैंने आपको बताया इन दोनों में से एक को एक्स एज्यूम करना होगा जो गिवन नहीं होगा। COGS को क्या मान लिया आपने, एक्स, लेकिन अब यहाँ चेंज हो गया। इस वाले क्वेश्चन में क्या था, ये तीन क्वेश्चन है याद रखना जो लिखे हुए हैं, मैंने इसीलिए ये इनके बॉक्स बना दिए जो कि बच्चे को एक ही साथ क्लियर हो जाए। ऑन सेल है तो सेल्स के ऊपर लगेगा जीपी, ऑन कॉस्ट है तो अब वो कॉस्ट पर लगेगा, और कॉस्ट क्वेश्चन में कितनी दे रखी थी, एक्स। इसका 25% करेंगे तो 25% एक्स हो जाएगा, तो आप 25% ऑफ एक्स, इसको सॉल्व आउट, इसको सॉल्व करते हैं, ये एक्स प्लस वन फोर्थ एक्स, समझ आ गया कैसे, ट्वेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड करें तो उसको ब्रेक करते हैं तो वन फोर्थ। अब इस इक्वेशन को सॉल्व करें जरा, एट लाख, इसके अपॉन में एलसीएम लेंगे तो फोर एक्स प्लस एक्स यानी कि फाइव एक्स अपॉन फोर हो गया, और एक्स की वैल्यू जब आप निकालोगे तो एट लाख क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा divided by five, six lakh forty thousand. कितनी कॉस्ट आ गई? एक्स क्या माना था आपने, COGS ही तो था, निकल गया, कोई प्रॉब्लम नहीं लगी भाई। आपको ये दे रखा है तो इस तरीके से कॉस्ट, यानी कि जो बिजनेसमैन ने एट लाख की सेल की थी उसको वो घर पर उसकी कॉस्ट कितनी आई थी, उसी को COGS बोलते हैं, cost of goods sold, वो सिक्स लाख फोर्टी आई थी। दोनों का डिफरेंस आपका जीपी, वरना आपको इक्वेशन में जो भी चीज़ पूछता है वो पुट कर दो, अपने आप निकल जाएगी मिसिंग करके। आप जरा तीसरे पॉइंट पर चलते हैं जी। तीसरे पॉइंट में क्वेश्चन में देगा ही नहीं, सीधा दे देगा जीपी ट्वेंटी परसेंट, कुछ नहीं लिखेगा आगे आपको कि वो ऑन सेल है या ऑन कॉस्ट है, क्योंकि दो तरीके से आ सकता था, दे रखा है तो क्लियर पता है। अब आप इसमें याद रखोगे कि कभी भी जीपी के आगे पर ये ना लिखा हो कि वो ऑन सेल है या ऑन कॉस्ट, तो always we will take on sale, cost पर कभी नहीं लेंगे, हमेशा उसको किस पर लेंगे, सेल्स पर। तो इसको भी कर लेते हैं। ये लो जी, सेल्स इज इक्वल टू कितना हो गया, ये COGS पहले फार्मूला लिख दिया आपने, ये लो ये कितना दे रखा है फोर लाख, लिख दो। एक्स जीपी आपको बताया, कुछ नहीं लिखा तो किसका मानेंगे हमेशा, सेल्स का। Sales means twenty percent of four lakh, कितना बन गया एट्टी थाउजेंड। क्वेश्चन हो गया हमारा solve. Four lakh minus eighty equal to X, और एक्स की वैल्यू कितनी आ गई आपकी थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड। यहाँ पर भी क्लियर हो गया कि जो हमने सेल करी थी फोर लाख की, उसकी बिजनेसमैन को कॉस्ट कितनी पड़ी थी, उसी उसकी बिजनेसमैन को कॉस्ट पड़ी थी three lakh twenty, that is COGS. तो शायद आपको ये तीनों क्लियर हो गए होंगे। पहला फार्मूला जब था जब ओपनिंग क्लोजिंग है, उसका भी हमने एग्जांपल ले लिया। उसके बाद हमने इस टाइप के क्वेश्चन आ जाए जिनमें खाली सेल्स और जीपी के बारे में बताए, तो उसके तीन टाइप की प्रॉब्लम आ सकती है। या तो आपको सेल ऑन सेल होगा या ऑन कॉस्ट होगा, ये दोनों ना हो, कुछ भी आगे नहीं लिखा तीसरे में, तो आप उसको हमेशा क्या मान के चलोगे, ऑन सेल। तो आप इसका स्क्रीनशॉट लें। एक क्वेश्चन और करते हैं, यदि लॉस होता रखा है। अभी हमने क्वेश्चन करा था जिसमें Gross profit था, ये भी हो सकता है क्वेश्चन में ग्रॉस लॉस का भी आपके सामने आ जाए, तो मैंने उसके भी फिर दो क्वेश्चन बना दिए। उसके अंदर ये हो सकता है उसमें भी ऐसी सिचुएशन आएगी, ऑन सेल है, कुछ नहीं लिखा तो हमेशा ऑन सेल होगा, बता दिया। ग्रॉस लॉस दे रखा है इस क्वेश्चन में, उसके अंदर बता रखा है ग्रॉस लॉस जो हुआ है वो ऑन कॉस्ट। तो कैसे होगा इसको भी जरा देखते हैं। फार्मूला लगाओ जी, आपका क्या फार्मूला था, sales is equal to COGS. अब आपको याद हो प्रॉफिट को प्लस करते हैं, लेकिन लॉस होगा तो ग्रॉस लॉस को क्या करते हैं, माइनस, याद रहेगा। फार्मूला थोड़ा चेंज होगा, प्रॉफिट प्लस था, जाहिर बात है वैसे भी आप याद रखो प्रॉफिट को प्लस करते हैं और लॉस हो तो माइनस। पुट करो यहाँ पर सेल्स कितनी गिवन है, टेन लाख, दोनों में से एक को एक्स मानना था, COGS एक्स हो गया हमारा, तो COGS एज इट इज हो गया। और ये ग्रॉस लॉस ट्वेंटी परसेंट on sale है तो टू लाख रुपये निकल गया आप करोगे तो, और COGS की वैल्यू आ गई कितनी, उधर जाएगा तो COGS की वैल्यू बन गई ट्वेल्व लाख रुपी। मीनिंग ये है यहाँ पर कि जो बिजनेसमैन ने सेल आउट की अपनी चीज़ टेन लाख की, वो उसको टेन की नहीं पड़ी थी, कितने की पड़ी थी, उसकी कॉस्ट कितनी आई थी, twelve lakh. He is getting loss here of rupee two lakh. तो ये क्लियर हुआ। अब ऐसे इसी का आ जाए ग्रॉस लॉस का ही ऑन कॉस्ट, तो कैसे करते हैं, तब भी वही है, सेल्स का फार्मूला लगा दो आप, सेल्स इज इक्वल टू, आपको फार्मूला यही याद रखना बस, कभी भी कुछ और नहीं करना, सीधा फार्मूला लगाओ, सारे क्वेश्चन हो जाएंगे, चाहे वो प्रॉफिट के हो चाहे वो लॉस के हो। सेल्स कितनी दे रखी है इस क्वेश्चन में, सिक्स लाख पुट करो, COGS आपको देनी रखी, माइनस ग्रॉस लॉस, अब यहाँ क्लियर बता दिया, इसको एक्स मानना पड़ेगा यहाँ पर, और ये बता दिया twenty five percent on cost, तो ट्वेंटी फाइव करोगे तो वन फोर्थ एक्स हो जाएगा, क्योंकि ट्वेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड को ब्रेक करें तो वन फोर्थ एक्स। अब इसकी इक्वेशन सॉल्व करते हैं, सिक्स लाख, ये एलसीएम लोगे तो आपका four x minus x three x upon four, मैंने डायरेक्ट कर दिया, आप कैलकुलेट कर लेंगे। आप एक्स की वैल्यू निकालें तो एक्स की वैल्यू आपकी आ गई सिक्स लाख इंटू फोर और डिवाइडेड बाई थ्री, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई एट लाख। और एक्स हमने क्या अज्यूम किया था आपको पता हो, COGS, तो निकल गया अभी। इसमें भी क्लियर दिख रहा है कि आपने सेल कितनी करी है सिक्स लाख, बट यहाँ पर आपको COGS कितनी आ रही थी, यानी कि जो आपने सेल करा, जो बिजनेसमैन ने गुड्स को सोल्ड करा, उसकी कॉस्ट उसको कितनी आई थी, एट लाख की पड़ी थी, बट बाई चांस उसको किसी वजह से लॉस है जिसलिए उसकी सेल्स कम सिक्स लाख दिखा रहा है। तो ये चीज़ समझ आ गई। तो शायद आज के लेक्चर में आपको ये पॉइंट क्लियर हो गए होंगे, जो एक छोटा सा टॉपिक था, इसका शॉर्ट क्वेश्चन जरूर आएगा एग्जाम में COGS का। मैंने इसके दो फार्मूले आपको बताए, दोनों के हमने क्वेश्चन कर लिए। पहले फार्मूले में आपको opening stock closing stock इस तरीके से दी है, वरना जनरली क्या होता है आपको सीधा सेल्स और जीपी दे देगा परसेंटेज में, उसकी तीन सिचुएशन Gross profit की बता दी थी। यदि ऑन सेल है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, जीपी को सीधा ऑन सेल कैलकुलेट करेंगे। ऑन कॉस्ट है तो सेल पर कैलकुलेट नहीं होगा जीपी, फिर जितना COGS है यदि नहीं है तो उसको एक्स मान लिया था उसका निकलता है। और यदि सीधा दे दे जीपी ट्वेंटी परसेंट तो आपको बता दिया फिर हमेशा क्या होगा, आपको ये अज्यूम करना है it will be on sale, ये हमेशा सेल्स पर रहेगा COGS पर नहीं। ये क्लियर हुआ। फिर हमने इसमें ग्रॉस लॉस के भी आज ले लिए थे, थोड़ा सा एडवांस लेवल है, आ सकता है ग्रॉस लॉस का भी, उसमें भी वही दो केस हैं, ऑन सेल हो सकता है और ऑन कॉस्ट। आपको हमेशा याद रखना है फार्मूला यही लिखो, कभी भी गलती नहीं होगी, किसी भी टाइप का क्वेश्चन आए सारे क्वेश्चन सॉल्व आउट हो जाएंगे आपके, जब कभी भी परसेंटेज या सेल्स या COGS की फॉर्म में क्वेश्चन को दे रखा हो। तो मे बी शायद आज आपको ये क्लियर हो गया होगा। आपको यदि इसके अंदर कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you for watching my video.